कुत्ते ने यमराज को बताए मनुष्य की तीन खूबियां ठीक से समझ लो, कभी दुखी नहीं रहोगे। जय सीताराम मित्रों, स्वागत है आप सभी लोगों का जोमेक्स मनोज गोस्वामी यूट्यूब चैनल में। एक सेठ और कुत्ते की कहानी। यह कहानी बहुत ही प्रेरणादायक है। ये कहानी आपको बहुत अच्छी शिक्षा देकर जाएगी। मित्रों, किसी नगर में एक बड़ा धनवान सेठ रहता था। सेठ के यहाँ एक कुत्ता पला हुआ था। सेठ का कुत्ता अपने काम के प्रति बड़ा वफादार था, परंतु सेठ बड़ा चालाक और लोभी लालची था। लोभी लालची होने के साथ साथ सेठ भगवान विष्णु का उपासक भी था। एक दिन सेठ के यहाँ भगवान विष्णु प्रकट हुए तो भगवान विष्णु ने सेठ से कहा कि वह कोई वरदान मांग ले। सेठ ने एक सादा कागज भगवान विष्णु जी को देते हुए कहा, प्रभु आप इस कागज पर अपने दस्तखत बना दो ताकि दुनिया के लोगों को मैं आपसे मिलने का सबूत दिखा सकूं। आजकल कोई यह मानना ही नहीं चाहता कि भगवान होते हैं। भगवान ने कहा, ठीक है, मैं कागज पर दस्तखत कर देता हूँ। इतना कहकर भगवान ने सेठ के कागज पर अपने दस्तखत बना दिए और अंतर ध्यान हो गए। सेठ भगवान के दस्तखत वाला कागज हर समय अपनी जेब में डालकर रखता था। एक दिन सेठ का कुत्ता मर गया। सेठ को इस बात का बड़ा दुख हुआ। सेठ का कुत्ता मरने के बाद यमराज के पास पहुंचा तो यमराज ने कुत्ते का लेखा जोखा देखा तो उन्हें पता चला कि कुत्ते ने पृथ्वी लोक पर सारे काम बड़ी ईमानदारी से किए हैं, कभी किसी जीव को बेवजह नहीं सताया है, छोटे छोटे पशु पक्षियों और जीव जंतुओं की हत्या नहीं की है। इसके अतिरिक्त मालिक के प्रत्येक कार्य को बड़ी निष्ठा और ईमानदारी से किया है। कुत्ते का जन्म पाकर भी तुमने कोई गलत कार्य नहीं किया है, इसलिए तुम्हारे पिछले सारे कर्मों के सारे पाप मुक्त हो चुके हैं। यमराज बोले, हे कुत्ता, अब तुम ही बताओ तुम कहाँ रहना कहाँ जाना चाहते हो, हम तुम पर बड़े प्रसन्न हैं, तुम्हारी मांग को पूरा किया जाएगा, बताओ। यमराज की बात सुनकर कुत्ता बोला, हे प्रभु, आप चाहे मुझे स्वर्ग दो या नर्क दो, मुझे सब स्वीकार है, पर मेरी एक बात ध्यान रखना, मैं जहां भी रहूं पर मनुष्य के बंधन में ना रहूं। मैं अब मनुष्य का गुलाम बनकर रहना नहीं चाहता और ना ही इंसान बनना चाहता हूं। यमराज बोले, हे तुम्हें मनुष्य से इतनी नफरत क्यों है? मनुष्य का जन्म तो बड़े सौभाग्य से मिलता है। हम देवता लोग धरती पर जाकर मनुष्य बनना चाहते हैं। अभी तक तो तुम त्रियक योनि में थे, इसलिए तुम्हें मनुष्य योनि के फायदे नहीं मालूम। जब तुम एक बार मनुष्य बनोगे तब तुम्हें पता चल जाएगा कि मनुष्य जन्म कितना अनमोल है। तब यमराज की बात सुनकर कुत्ता कहता है, हे प्रभु, मुझे पता है मनुष्य जन्म कितना अनमोल है, पर इसके साथ साथ मनुष्य बड़ा स्वार्थी और चालाक भी है।
वो जब मतलब पूरा करने पर आए तो सही गलत को भूल जाता है, असंतोष चैन से नहीं बैठने देता, ईर्ष्या उसे दिन रात काटती है रहती है, जिसके चलते वह अकारण दुखी रहता है और दूसरों को भी दुख देता है। हम जैसे बेजुबान जानवरों को अपना गुलाम बनाकर अपना कार्य ही निकलवाता रहता है, यहाँ तक कि भगवान को भी धोखा देता रहता है। यमराज बोले, वह कैसे? कुत्ते ने कहा, वह ऐसे, जब भी मनुष्य मंदिर में जाता है भगवान से कहता है, भगवान मेरा ये काम बन जाए तो मैं तुम्हें इतने पैसे चढ़ाऊंगा, मैं तुम्हारा भंडारा कर आऊंगा, बहुत सारा गरीबों को दान करूंगा, पर ये सब बातें अपना काम निकालने के लिए ही की जाती हैं। काम निकलने के बाद दानपुर भंडारा सब भूल जाता है, आगे बढ़ने की होड़ में अपनों का ही अहित करता रहता है, एक दूसरों की टांग खींचता ही रहता है, ना खुद ऊपर उठने का प्रयास करते हैं, ना दूसरों को ऊपर उठने देते हैं, ना चैन से खाते हैं, ना खाने देते हैं। अपना काम बनाने के लिए दूसरों को धोखा देता है और उसकी धूर्तता देखिए, भगवान को भी लालच दिखाकर अपना काम बना लेता है, फिर बाद में कहता है भगवान का सब कुछ है, मैं उसे क्या दे सकता हूँ। इस प्रकार कहकर अपनी बात से मुकर जाता है। इंसानों के कर्मों को गिनाते गिनाते मैं थक जाऊंगा, पर उसके बुरे कर्म समाप्त नहीं होंगे, उसकी एक के आगे तो देवता भी कुछ नहीं है। तब कुत्ते की बात सुनकर यमराज कहते हैं, हे कुत्ता, माना कि मनुष्य बहुत चालाक है, पर हम देवताओं से ज्यादा बुद्धिमान हो नहीं सकता, क्योंकि हमारे यहाँ जितने भी जीव आते हैं हम ही उन्हें सजा सुनाते हैं।